Hundred days semen retention यानी हंड्रेड डेज अपना सीमन बचाने के बाद और ब्रह्मचर्य का पालन करने के बाद हमारा ब्रेन रिवाइव मोड में चला जाता है, जहाँ से हम पास्ट एक्सपीरियंस को धीरे धीरे भूलते जाते हैं। जिन चीज़ों ने आपका दिमाग गंदा कर रखा था, जिन चीज़ों ने आपका दिमाग बुरी तरह से नष्ट कर रखा था, अब धीरे धीरे दिमाग आपका उन चीज़ों को रिपेयर करने लगता है। जब आप hundred days no fap challenge लेते हैं तो धीरे धीरे आपका दिमाग अपने पास्ट एक्सपीरियंस को भूलता जाता है, जिसके चलते बार बार स्ट्रीक तोड़ने वाले लोगों की यहाँ तक आने के बाद स्ट्रीक तोड़ना बहुत कम हो जाता है। पचानवे परसेंट कम हो जाता है कि अगर आपने hundred days no fap challenge पूरा कर लिया तो अब आप स्ट्रीक नहीं तोड़ने वाले, क्योंकि जब भी आप रिलैप्स कर लेते हैं, बार बार अपना ब्रह्मचर्य का नाश करते हैं, तो अपनी लास्ट स्ट्रीक को याद करके, आप लास्ट रिलैप्स को याद करके उसे अपने एक एक फॉर्म बना के उसे फिर से आप रिलैप कर लेते हैं ताकि आपको एक खुशी मिले। लेकिन यहाँ पे अब आपके पास्ट एक्सपीरियंस धीरे धीरे आप भूलते जाते हैं, आपका दिमाग उन चीज़ों को भूलता जाता है जिसकी वजह से आप ब्रह्मचर्य नाश करते थे। इसलिए आपका दिमाग यहाँ पर रिवाइव मोड में चला जाता है, जिसके चलते बहुत ज़्यादा चांस हो जाते हैं कि अब आप बहुत ज़्यादा लंबी स्ट्रीक आप बनाएंगे। इससे क्या होता है, आपका दिमाग डोपामाइन रिसेप्टर आपका डोपामाइन रिलीज़ करना एकदम नॉर्मल कर देता है, जहां आपको हर चीज़ में खुशी मिलती है। इसीलिए आपकी बॉडी की जो नीड होती है, फिजिकल नीड, वो अब कम हो जाती है, जिसके चलते आपको सेक्सुअल अर्जेज आना बहुत कम हो जाते हैं और आप अपने आप आप अपने काम में फोकस डाल सकते हैं। बहुत सारे लोगों को लगता है कि जब आप हंड्रेड डेज़ ज़्यादा दिन तक नो फैप करते हैं और ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं तो आपको बहुत सारे फ़ायदे नहीं दिखते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जब आप नो फैप पालन करते हैं तो आप एक अगर नॉर्मल इंसान से अपने आप को कंपेयर करते हैं तो आप एक डिफरेंट इंसान लगने लगेंगे, क्योंकि अभी आप जिस चीज़ को कर रहे हैं आपको नॉर्मल लगेगा। शुरुआत में आपको फ़ायदे मिलते हैं, लेकिन धीरे धीरे नॉर्मल हो जाता है, क्योंकि आप एक डिफरेंट इंसान बन जाते हैं, आप उस हैबिट में आ जाते हैं जहां आप अपने आप को नॉर्मल मानने लगते हैं। वहीं अगर आप दूसरे इंसान को कंपेयर करेंगे जो ब्रह्मचर्य का पालन नहीं करता, तो आप उसे एक डिफरेंट दिखेंगे। आपका फोकस, कंसंट्रेट और आपकी लेवल ऑफ खुशी, आपकी हैप्पीनेस, आपकी ज़िंदगी रियल लाइफ में और आपके काम करने का मन और ऐसी चीज़ों में आपका मन ज़्यादा लगने लगेगा। उससे अगर आप कंपेयर करने लगोगे तो आप ज़िंदगी में खुश रहने लगोगे। इसीलिए जब भी आप लोगों को लगता है कि हमें फ़ायदा नहीं हो रहा, लेकिन हंड्रेड डेज़ के बाद में नॉर्मल हो जाता है। इसलिए आपको क्या करना है, minimum hundred days no fap और celibacy का पालन ज़रूर करना है। इससे क्या होगा, आपकी सारी खुशी, आपको ज़िंदगी में जो भी आपकी चीज़ें, जो भी आपके ब्रह्मचर्य नाश से, जो भी आपके वीर्य नाश से हुई थी, वो धीरे धीरे वापस आने लगती हैं। आप पहले जैसे वापस आने लगते हैं, वह पहले जैसे आपकी बॉडी बनने लगती है, हेल्दी बॉडी बनने लगती है और आपका माइंड रिवाइव मोड में चलने लगता है, जहाँ से आप पहले जैसे वापस हो जाते हैं एकदम नॉर्मल और फोकस कंसंट्रेट। जो कोई भी काम को अगर आप कर सकते हैं आसानी से, उसमें फोकस डाल दें तो उसे अचीव कर सकते हैं। इसलिए हमने आपको hundred days no fap challenge दिया है, जो फ्रॉम वन अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। अगर आप बहुत ज़्यादा मास्टरबेट करते हैं या आपकी ये आदत छूट नहीं रही, तो आप हमारा hundred days no fap challenge from one August आप उससे ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो वीडियो आप जाकर देख लें, आपको पता चल जाएगा कि कैसे ज्वाइन करना है। ये एक पेड ग्रुप सेशन है जहां आपको पेड करना पड़ेगा, तभी आप ज्वाइन हो सकते हैं। I hope आपको वो वीडियो बहुत पसंद आएगा और आप ज़रूर ज्वाइन होंगे, क्योंकि ये एक पेड सेशन है। I hope आप सब उसको पूरा कर लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पे काफ़ी चीज़ें आपको प्रोवाइड कराने की सोची है। तो आराम से अगर आप जुड़ेंगे तो हंड्रेड डेज़ अगर आप नहीं कर पाते तो आसानी से हंड्रेड डेज़ पूरा कर लेंगे। तो आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाते रहते हैं। Thanks for watching.